हेलो प्रेंट्स वेल्कम बैक माई यूटूब चैनल दोस्तों मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है कैसे हो हाई होप अच्छे हूंगे आप सब दोस्तों मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूं हमारे खेत में जो पापाया प्लाइंटिंग हो रही है दोस्तों मैं दिखाऊँगा आपको कैसे पपीता की फेड़ लगाते हैं कि इस्टेंस पर है क्या बेलीडिटी होती है बस मैं आपको दिखाऊँगा दोस्तों बने रही है वीडियो में यह मारे ग्यों का पार सामने देख सकते आप सरसे उकटाई चल रही है तो दोस्तों बने रही है वीडियो में आपको लेके चलता हूँ तो दोस्तों यह पपाया की बहुत जुकेत में लगाई जाएंगी सामने सूर यह हमारा भर्म देख सकते हो यह पर प्याज है लेसून और यह सामने चुकंदर है देख सकते हो दोस्तों तो बने रही है दोस्तों वीडियो में मैं आपको लेके चलता हूँ हूँ लगाई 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 दो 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 दोल्गा सबटाब यह उनियन फार्ग दोस्तों फाइनली मैं आ चुका हूँ जहां पर पपाया के पेड़ लगाए जाएगे और उसकी तैयारी चल रही है भी क्योंकि रो एंड कोलम दोनों में जो डिस्टेंस है वो बरावर रखी जाएगी ताकि इसमें दूसरी किसल जादी है खावन लिया जा सकते हैं बने रही है दोस्तों बीडियों में ताकि आजिया है जो आजिया है जो अजिया खावने जाएगे गडियों में इसकी आजिए वाटों अब लगाये की नहीं दसरत रहागे कि तो अब लागा गे पापाया लग चुका है और कतनी डिश्टेंस पर यह साथ पिट की साथ पिट की वह बीच में पसल भूब जेएगी तो दोस्तों दसरत बताएगा कि पपाया की प्लांटिंग केसी होती थोड़ा विस्तार से पाया की पोदार ओपन लाना पड़ती उसको चार दिन रखना पड़ती इसके बाद इसकी दूरी आठ पिट की दू फिर वो कुमलाता नहीं है गर्मी में और इसका मतलब फरवरी या मार्च में लगाना शुरू किया जाता है और इसमें कम से कम पानी दिया जाता है इसे पानी भी नहीं चाहिए जाता और एक पेड़ में कितने पपाया लग सकता है एक पेड़ में दो कुंडल पपाया निक जाता है तो कापी अच्छी इंपॉर्मेशन दीए दसरत ने अगर आप चाओ तो इंपॉर्मेशन ले सकते हो पापाया प्लांटिंग की और अभी लगाया इसके बाद पर देखते हैं कैसा क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा एक-दो महीने बाद तो इसमें पल कप तक को पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक करिए कमेंट्स करिए सेर करिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू सोमाच जैहिंज जैवारा